Hi everyone, आप सबका एक नए वीडियो पर फिर से स्वागत है। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। जैसे कि अगर आपके नंबर पे अगर दो बार रिचार्ज हो जाए तो क्या होगा, कभी आपने सोचा है? कभी आपने आपके साथ अगर हुआ हो कि आपने रिचार्ज कर दिया और आपने पहले से किसी को बोल रखा था कि हमारे नंबर पे रिचार्ज कर दो, तो आपने रिचार्ज कर लिया और दूसरा किसी ने भी आपके नंबर पे रिचार्ज कर दिया, यानी कि एक ही नंबर पे दो बार रिचार्ज हो गया, तो इस स्थिति में क्या आपका पैसा डूब जाएगा या जो कि डबल रिचार्ज हो जाएगा? कैसा क्या इसका रूल है, कौन से कंपनी, जैसे कि Airtel में क्या रूल है, Jio में क्या रूल है, BSNL में क्या रूल है, वी में क्या रूल है, डबल रिचार्ज हो जाने पर इसकी जानकारी हम स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी सिम कार्ड के ऑपरेटर हैं तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Pankaj Sharma, आपका मेरा चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए जानते हैं इसके बारे में। जैसे कि आपने रिचार्ज कर लिया या जो कि आप रिचार्ज करने वाले थे, लेकिन आपने जो कि आपके पास पैसे नहीं होने के कारण आपने जो कि अपने फैमिली मेम्बर में किसी को बोल दिया कि रिचार्ज कर दीजिए, फिर उस आपने बोल दिया और उन्होंने रिचार्ज करने में थोड़ा सा मान लीजिए कि लेट कर दिए और आपने रिचार्ज भी कर लिया, फिर वो भी रिचार्ज कर दिए, तब क्या होगा? तो इस स्थिति में अगर आपके पास जैसे कि Airtel और वी का सिम कार्ड है, तो आपको यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए कि Airtel में दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज आपने कर लिया या वी में आपने दो सौ निन्यानवे का रिचार्ज कर लिया, ठीक है, और फिर से आपके फ्रेंड या जो कि आपके फैमिली मेंबर ने किसी ने जो है कि दो सौ निन्यानवे का फिर से रिचार्ज कर दिया, तो यहाँ पे दो बार रिचार्ज हो गया। जैसे कि अभी रिचार्ज किए, आधे घंटे बाद फिर से कोई रिचार्ज कर दिया, तो यहाँ पे यह होगा अगर आपके पास Airtel का सिम है या वी आई यानी वोडाफोन आइडिया का सिम कार्ड है, तो यह जो प्लान है दोबारा आपके जो कि नंबर पे ऐड हो जाता है। जैसे कि आपको मिलता है अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी, अट्ठाईस दिन के बाद ऑटोमेटिक जो दोबारा रिचार्ज हुआ है वो ऑटोमेटिक जो कि एक्टिव हो जाता है, यानी कि टोटल आपको छप्पन दिन की वैलिडिटी मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे अगर आप सोचते हैं कि दो बार रिचार्ज हुआ है तो जैसे कि दो G B data per day मिलता है तो फिर से हमें जो कि चार G B per day data मिलने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। अट्ठाईस दिन के बाद जो दूसरा प्लान आपको आपके नंबर पे रिचार्ज हुआ है वह एक्टिव हो जाता है ऑटोमेटिक, जो कि यहाँ पे Airtel और वी में। लेकिन यही कंडीशन अगर हम बात करते हैं Jio में, Jio के नंबर पे अगर आपके जो कि दो बार रिचार्ज हो जाता है, जैसे कि आपने रिचार्ज कराया और फिर से किसी ने रिचार्ज कर दिया, तो यहाँ पे Jio के नंबर पे जो पहले से रिचार्ज है वो तो चलता रहेगा, लेकिन जो दूसरा रिचार्ज हुआ है उसको एक्टिवेट करने के लिए आपको माई Jio एप्लीकेशन पे जाने के बाद वहाँ पे आपको दूसरा जो प्लान रहेगा उस प्लान को एक्टिवेट करने के लिए ऑप्शन मिलता है, उस पर आपको एक्टिव करना है। जैसे ही एक्टिव पे आप क्लिक करते हैं तो आपका दूसरा जो रिचार्ज होता है वह रिचार्ज जो कि चालू हो जाता है और पहले वाला रिचार्ज जो कि समाप्त हो जाता है। तो एक्टिव आपको उस कंडीशन में करना है जैसे कि आपने जो कि एक सौ उनचास रुपये का रिचार्ज कर लिया है, जो कि बीस दिन की वैलिडिटी मिल जाता है, और आपके फ्रेंड ने भी एक सौ उनचास का रिचार्ज आपके नंबर पे कर दिया, तो यहाँ पे क्या होगा कि एक सौ उनचास का जो रिचार्ज प्लान है बीस दिन जो है, बीस दिन के जो कि उन्नीसवां दिन अगर आप एक्टिव करते हैं अपने Jio नंबर पे तो वो फिर से आपको बीस दिन की वैलिडिटी मिल जाता है। लेकिन अगर आपने जो कि अभी रिचार्ज हुआ और आप दूसरा रिचार्ज भी अभी अभी ही हुआ और एक्टिव कर देते हैं तो आपका पैसा नुकसान हो जाएगा। यहाँ पे एक्टिव जब करेंगे तब आपका जो कि दूसरा प्लान एक्टिव हो जाएगा और दूसरा प्लान चलता रहेगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है अगर आप Jio के सिम यूजर है तो। अब बात करते हैं BSNL. तो यहाँ पे BSNL इस मामले में बहुत ही जो कि घटिया है, क्योंकि यहाँ पे BSNL में अगर पहले से कोई रिचार्ज प्लान है और उसी नंबर पे फिर से कोई दूसरा रिचार्ज प्लान आ जाता है तो पहले वाला रिचार्ज जो कि ख़त्म हो जाता है और दूसरा प्लान जो है ऑटोमेटिक एक्टिव हो जाता है। जैसे कि आपने कोई ऐसा प्लान करा करके रखा है जो कि ज़्यादा वैलिडिटी मिले, क्योंकि वैलिडिटी के मामले में BSNL का सिम आगे है, तो ज़्यादा दिन वैलिडिटी मिले, तो जैसे कि ज़्यादा दिन वैलिडिटी तो मिल जाए तो आपने ऐसे रिचार्ज प्लान करके रखा है, लेकिन कम कीमत में किसी ने आपके नंबर पे, यानी BSNL का नंबर है उसी नंबर पे फिर से किसी ने रिचार्ज कर दिया तो वो पहले वाला वैलिडिटी वगैरह जो भी सुविधाएं ख़त्म हो जाएगी और दूसरा प्लान एक्टिव हो जाएगा। ऐसा जो कि यह BSNL में है। ये सारे रूल जो कि पहले Airtel में भी था, Jio में भी था, BSNL vi में भी था, लेकिन उन्होंने यह कंडीशन हटा दिया, लेकिन यह कंडीशन अभी BSNL में है। तो BSNL में ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, एक प्लान होने के बाद दूसरा प्लान होता है तो वह दूसरा प्लान स्टार्ट हो जाता है, लेकिन Jio, Airtel और vi में ऐसा नहीं है। तो यही कुछ जानकारी आपके साथ शेयर करना था। क्या आपके नंबर पे दो बार कभी रिचार्ज हुआ है या नहीं हुआ है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कौन सा सिम कार्ड यूज़ करते हैं आप चाहे तो वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। फिर मिलते हैं कैसे नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।